भारत माता की आवाज तेलंगना तक पहुँचनी चाहिए भारत माता की भारत माता की आज की विजय अहितिहासिक है अभुद्पुर्व है आज सबका साथ सबका विकास की भावना जीती है आज विक्सिद भारत के आहवान की जीत हुई है आज आत्म निर्भर भारत के संकल्प की जीत हुई है आज बंचितों को वरियता के विचार की जीत हुई है आज भारत के विकास के लिए राज्यों का विकास इस सोच की जीत हुई है आज इमांदरी, पारदर्शिता और सूचासन की जीत हुई है मैं इस मन्च से सभी मतदाताओं को आजर पुर्वक नमन करता हुई मतपदेश, राजस्थान और 36 गड़ के लोगों ने भाजपा पर भरपूर्श नेह दिखाया है तेलंगना में भी बीजेपी के प्रती समर्थन लगातार बढ़ रहा है यह हम सभी का सवभाग्य है जब अपने परिवार जनों से इतना प्यार मिलता है विश्वास मिलता है तो मैं व्यक्तिगत रुप से वनुभाव करता हूँ कि मेरी जिम्मेदारी और अधिक बढ़ जाती है आज भी मेरे मन में यही भाव है मैं अपनी माताओं बेहनों बेटियों के सामने मैं अपने युवास साथियों के सामने मैं अपने किसान भाई बेहनों के सामने उन्होंने जो निरने किया है जो बड़ चड़कर के समर्थन दिया है इसके लिए मैं उनके सामने नतमस्तक हूँ इस चुनाओं में देश को जातियों में बाटने की बहुत कोशिश हुई लेकिन मैं लगातार कह रहा था कि मेरे लिए देश में चार जातियां ही सबसे बड़ी जातियां है और जब मैं चार जातियों की बात करता हूँ हमारी नारी शक्ति हमारी युवा शक्ति हमारे किसान और हमारे गरीब परिवार इन चार जातियों को ससक्त करने से ही बेश ससक्त होने वाला है आज बड़ी संख्या में हमारे ओबी सी साथी इसी वर्ग से आते हैं आज बड़ी संख्या में हमारे आदिवासी साथी इसी वर्ग में आते हैं और इन चुनाओं में इन चारों जातियों ने भाजपा की योजनाओं और भाजपा के रोड मैप को लेकर बहुत उत्सा दिखाया है आज हर गरीब कह रहा है वो खुद जीता है आज हर वंचित के मन में भावना है कि चुनाओं वो खुद जीता है आज हर किसान यहीं कहता है ये चुनाओं हर किसान जीता है आज हर आदिवासी भाई बेहन ये सोच कर खुश है कि उसने जीसे वोड दिया वो विजय उसकी अपनी है आज हर फर्स टाइम वोटर बड़े गर्व के साथ कह रहा है कि मेरा पहला वोट मेरे विजय का कारण बना है इसी जीत में हर महिला अपनी जीत देख रही है इसी जीत में बैतर भविस्त का सपना देखने वाला हर युवा अपनी जीत देख रहा है हर वो नागरिक इसे अपनी सफलता समझ रहा है जो 2047 में भारत को एक विक्सित राष्ट देखना चाहता है साथियों का पर्चम लहराएगी और जब देश की नारी शक्ति किसी का सुरक्षा कबच बन जाए तो कैसी भी ताकत उसे नुक्सान नहीं पहुचा सकते हैं आज नारी शक्ति बंदन अधिनियम ने देश की माताओ बेहनों बेटियों के मन में नया विश्वास जगाया है आज देश की हर महिला में ये भरोसा जगा है कि भाजपास सरकार में उनकी सक्रिय भागिदारी को नहीं बुलंदी मिलने वाली है आज हर बेहन बेटी को साब साब लगता है कि बीजेपी ही नारी गरीमा, नारी सम्मान, नारी सुरक्षा की सबसे बड़ी गारंटी है उन्होंने देखा है कि बीते दस वर्सों में भाजपाने, उन्तक, टॉयलेट, बिजली, गैस, नल से जल, बैंक में खाते ऐसी बुनियादी सुविदाएं पहुचाने के लिए कितनी इमानदारी से काम किया है आज वो देख रही हैं कि कैसे बीजेपी घर, परिवार में, समाज में उनकी आर्थिक भागीदारी बढ़ाने के लिए उन्हें रोजगार, स्वरोजगार के ने अवसर देने के लिए निरंतर काम कर रही है नारी शक्ति का विकास, बीजेपी के विकास मॉडेल का एक महत्व पूर्स्तंब भी है और इसलिए इन चुनावों में महलाओं ने, बहनों बेटियों ने एक प्रकारते भाजप का के विजए की पूरी जिम्मेवारी अपने हाथ में उठा ली थी और भरपुर आशिरवाद दिया है मैं आज पूरी विनम्नता से देश की हर बहन, बेटी को यही कहूंगा कि आप से जो वाइदा बीजेपी ने किये हैं वो शत्र प्रतिशत पूरे किये जाएंगे और ये ये मोदी की गारंटी है और मोदी की गारंटी यानी गारंटी पूरा होने की गारंटी साथियों चुनाव नतीजों ने एक और बात स्पस्ट की है बेश का युआ शिर्फ पर सिर्फ विकास चाहता है जहां भी सरकारों ने युआओं के खिलाब काम किया हैं वो सरकारे सत्ता से बहार हुई हैं चाहे राजस्तान हो चत्तिजगड हो या तेलंग ना हो ये सारी सरकारे पेपर लीक और भरती गोटालों के आरोपों में गिरी हुई थी परणाम ये हुआ कि इन तीनों ही राज्यों में सत्ता में बैटे दल अब सरकार से बहार है आज देश के युवा में ये भरोसा लगातार बढ़ रहा है कि बीजेपी ही उसकी आकांशाय समझती है उसके लिए काम करती है बेश का युवा ये जानता है कि बीजेपी की सरकार युवा हितेसी होती है युवाओं के लिए नए आउसर बनाने वाली होती है साथियों आज देश का आदिवासी समाज में अब खुल कर अपनी बात रख रहा है ये वो आदिवासी समाज है जो कॉंग्रेस की नीतियों की वजह से साथ दसक तक पीछे रहा जिसे आउसर नहीं दिये गए इनकी जनसेंग के आज दस करोड के आसपास है हमने गुजरात के चुनाव परणामा में भी ये देखा है जिस कॉंग्रेस ने आदिवासी समाज को कभी पूछा तक नहीं उस आदिवासी समाज ने कॉंग्रेस का सफाया कर दिया यही भावना आज हमने MP 36 गड और राजस्थान में भी देखी है इन राज्यों की आदिवासी अंचल की सीटों पर कॉंग्रेस का सुप्रा साफ हो गया है आदिवासी समाज आज विकास के लिए आकांग्षी है और उन्हें बरोसा है कि इस आकांग्षा को सिर्फ और सिरफ भाजपा सरकार ही पूरा कर सकती है मेरे परिवार जनों मैं आज हर राज्य के भाजपा कायर करताओं की भी सराना करूंगा भूरी भूरी प्रसमसा करूंगा भाजपा और कबल के प्रती आपकी निष्ठा आपका समर्पन अतुल्निय है डबल इंजिन सरकार का मेसेज आपने पूरी मांदारी से जन जन तक पहुँचाया इसी का परणाम आज हमें मिल रहा है हमारे राष्टिय देख्ष्य नज्दाजी जिस प्रकार अपनी नीती रणदीती को अमल में लाए यह विजय उसका भी परणाम है और चुनाव के धर्म्यान उनके परिवार में एक दुखत घटना घटी लेकिन उसके बावजुद भी नज्दाजी भारतिय जनता पार्टि के कारकरता के रूप में दिन रात डटे रहे साथियों राज नीती के इतने वर्षों में मैं हमेशा भविश्यमानियों से दूर रहा मैं कभी बादे बादे और बड़ी बड़ी गोच्छना नहीं करता हूँ इतने साल हो गए कभी नहीं करता हूँ लेकिन इस बार चुनाव में मैंने अपना ये नियम भी तोड़ा था मैंने राजस्थान में मावजी महराज को प्रणाम करते हुए उनी की धर्ती पर ये भविश्वानी की थी कि राजस्थान में कॉंग्रेस सरकार लोट करके नहीं आएगी मैं भविश्वेत्ता नहीं हूँ लेकिन मेरा राजस्थान के लोगों पर भरोसा था वहां की जनता पर भरोसा था और आज हम नतीजे देख रहे हैं मत्य प्रदेश ने भी हमें फिर दिखाया है कि भाजपा के सेवा भाव का कोई विकल्प नहीं है दो दसक से वहां भाजपा की सरकार है और इतने वर्षों के बाद भी भाजपा पर भरोसा लगातार मजबूती हो रहा है 36 गड़ के परिवार जनों को तो मैं जब मैं वहाँ चुनाव सभाव में गया तो मैं खुदी पहली सभा में 36 गड़ के चुनाव की पहली सभा में मैंने खुद कहा था मैं आप से कुछ मांगने नहीं आया हूँ मैं तो आपको तीन डिसंबर के बाद सरकार बनेगी तो सपत समारू में निमंत्रन देने के लिए आया 36 गड़ के परणाम से साफ है कि हर परिजन ने उस बात को स्विकार किया है मैं तेलंगरा की जनता और तेलंगरा की भाजपा कायर करताओं का विशेस आभार व्यक्त करता हूँ हर चुनाओं में तेलंगरा में भाजपा का ग्राप लगातार बढ़ रहा है मैं तेलंगरा की लोगों को ये विश्वाद दिलाता हूँ कि बीजेपी आपकी सेवा में कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड़ेगी भारतिय जनतापार्टी तेलंगरा अभीवृत्ती कोसम एल्ला पुडुपनी चेंच्तुने उटुंडी तेलंगरा तो माको चाला मन्ची अनुवन्दम उण्डी मेरे परिवार जनो इस चुनाव परणाम की गुण्ज सुरप एमपी राजस्तान और छत्तिस गर्ताक सीमीत नहीं रहेगी इन परणामों की गुण्ज दूर तक जाएगी पूरी दुनिया में इन चुनाव परणामों की गुण्ज सुनाई देगी ये चुनाव परणाम भारत के विकास पर भरोसा दुनिया के भरोसे को और मजबूती देगा ये चुनाव परणाम दुनिया भर के निवशकों को भी नया विश्वास देगा भरोसा ये कि आज़ादी के अमरितकाल में विक्सीत भारत का जो संकल्प हमने लिया है उसे जनता जनारदन का लगातार आशिरवाद मिल रहा है आज दुनिया देख रही है कि भारत का लोगतंत्रा और भारत का वोटर दोनों कितने परिपक्व हैं कितने मैच्चौर है आज दुनिया देख रही है कि भारत की जनता पूर्ण बहुमत के लिए स्थीर सरकार के लिए सोच समझ करके वोट कर रही है साथियों भाजपाने सेवा और सुशाशन की राजनीति का नया मोडल देश के सामने प्रस्तूत किया है हमारी नीती और निर्णों के मूल में शिर्फ पर सिरफ देश है देश वासी है भारत माता की जय यही हमारा मन्त है इसलिए भाजपा सरकारे सिर्फ नीतिया नहीं बनाती बल्कि हर हकदार हर लाभारती तक वो पहुँचे ये भी सुनिस्चित करती है भाजपा, पर्फॉर्मेंस और डिलिवरी की राजनिती देश के सामने हकीकत बन करके ले करके आई है भारत का मत्दाता जानता है कि स्वार्थ क्या है जनहीत और राष्टहीत क्या है दूद का और पानी का भेज़ देश जानता है जैसे तैसे जीतने के लिए हवाई हवाई बाते करना और लोब लालच की गोचनाए करना कि मत्दाता पसंद नहीं करता मत्दाता को उसका जीवन बहतर करने के लिए एक स्पस्ट रोड मैप चाहिए एक विश्वस्नित्य चाहिए एक बरोसा चाहिए भारत का वोटर ये जानता है कि जब भारत आगे बढ़ता है तो राज्य आगे बढ़ता है हर परिवार का जीवन बहतर होता है इसलिए वो बीजेपी को चुन रहा है लगातार चुन रहा है और कुछ लोग तो कह रहे हैं कि आज की इस हैट्रिक ने 24 की हैट्रिक की गारंटी दे दी है आज के जना देश ने ये भी साबित किया है कि ब्रश्टाचार तुष्टिकरान और परिवार बात को लेकर देश के भीतर देश के हरनागरिक के दिल में जीरो टॉलरंस बन रही है आज देश को लगता है कि इन तीन बुराईयों को खत्म करने में अगर कोई प्रभावी है तो वो भाजपाही है भाजपाही केंद्र सरकार ने देश में ब्रश्टाचार के विर्द जो अभ्यान छेट रखा है उसको भारी जन समर्थन मिल रहा है ये उन्दलों उन्नेताओं को वोटर की साप साप चेतावनी है जो ब्रश्टाचारियों के साथ खड़े होने में जराबी शर्मन वह नहीं करते हैं उन्दलों को देश की जनता ने आज साप साप संदेश दे दिया है और ऐसे लोग जो बांती बांती के तरकों से ब्रश्टाचारियों को कवच देते हैं कवर अप करने की कोशिश करते हैं ऐसे लोग जो ब्रश्टाचार पर कड़ा प्रहार करने वाली जाच एजंचियों को बदनाम करने में दिनराज जुटे हुए है बेसमझने ये चुनाव नतीजे ब्रश्टाचार के खिलाब लड़ाई का भी जन समर्थन है ये चुनाव नतीजे कॉंग्रेस और उसके गमन या गड़ बंदन के लिए भी बहुत बड़ा सबक है सबक ये है कि सिर्फ कुछ परिवारवादियों के मंच पर एक साथ आ जाने से फोटो कितनी अच्छी निकल जाएं देश का भरोसा नहीं जीता जाता देश की जनता का दिल जितने के लिए राष्ट सेवा का जज़बा होना चाहिए और गमन या गड़ बंदन में रती भर भी वो नजर नहीं आता है गाली गलोच निराशा नेगेटिविटी एक गमन या गड़ बंदन को मीडिया की हेडलाइन जरूर दे सकती है लेकिन जनता के दिल में स्थान नहीं दिला सकती साथियों आज के ये नतीजे उन ताकतों को भी चेतावनी है जो प्रगती और जन कल्यान की राजनीती के खिलाब खड़े रहते हैं जब भी विकास होता है कॉंग्रेस और उसके साथ ही विरोध करते हैं जब हम मंदे भारत ट्रेन लाँच करते हैं तो कॉंग्रेस और उसके साथ ही उसकी मजाक उड़ाते हैं जब हम आईश्वान भारत लाँच करते हैं तो कॉंग्रेस और उसके साथ ही इसमें रोड़ा अटकाते हैं जब हम गरीबों के लिए घर बनाते हैं तब कॉंग्रेस और उसके साथ ही रुकावटे डालते हैं एसी सभी पार्टियों एसी सभी पार्टियों को आज गरीबों ने चेतावनी दी है सुधर जाईए सुधर जाईए वरना जनता आपको चुन चुन करके साफ कर देगी आज ऐसी पार्टियों के लिए सबक है कि केंद्र सरकार की गरीब कल्यार की योजनाओं और उनके लिए भेजे जहरा है फंड के बीच में आने की कोशिस मत करो यह जनता का आदेश है वरना जो बीच में आएगा उसे जनता हटा देगी लोग तंत्र गहित में मेरी कॉंगरेस और उसके साथियों को नम्रता पुर्वक सला है कृपा करके ऐसी राजनिती न करें जो देश विरोधी ताकतों को बल दे जो देश को बाटना चाहते है ऐसे लोगों को मजबूती दे जो देश को कमजोर करने वाले विचारों को गती दे साथियों आज भारत की अर्थे ववस्ता का हर पहिया पूरी गती से घूम रहा है कुछ लोग कह रहे थे कि विश्व में मंदी का असर भारत पर पड़ेगा लेकिन भारत ने हर आकलन से कहीं बहतर प्रदर्शन किया आज भारत दुनिया की सबसे तेजी से विक्षिद होती आर्थिक ताकत है आज भारत का आत्मविश्वास भारत के लोगों का आत्मविश्वास अभुद्पूर्वस्तर पर है आज भारत में आज देश में रिकॉर्ड जी एस्टी कलेक्शन हो रहा है कुरुषी उत्पावन के नए रिकॉर्ड बन रहे है भारत के शेर मार्केट पर बरोसा चरम पर है आज भारत के निर्यात के नए रिकॉर्ड बन रहे है UPI टांजेक्शन के नए रिकॉर्ड बन रहे है त्यहारों में खरीद के नए रिकॉर्ड बन रहे है गाडियों की सेल के नए रिकॉर्ड बन रहे है आज भारत में सिमेंट प्रोडक्शन बढ़ रहा है कोईला प्रोडक्शन बढ़ा है आज भारत में स्टील उत्पादन बढ़ा है बिजल उत्पादन बढ़ा है दुनिया भर की कंपनिया भारत में बैनिफेक्टरिंग के की जा रही है साथ यो आज भारत का फिजिकल इंट्रासेक्टर पूरी तरह से ट्रांस्फरम हो रहा है आप देखिए चारों तरफ एक्सप्रेस्वे का इंडस्ट्रियल कोरिडोर का जाल बिश रहा है भारतिय रेल आज अपने ट्रांस्फरमेशन के सबसे बड़े दौर से ग कर रहे हैं आधुनिक ट्रेने आ रही हैं गती नहीं है संकल्प नहीं है और मैं देश्वाश्य को कहना चाहता हूं हर देश्वाश्य को कहना चाहता हूं और मैं मेरे ट्रेक रेकॉर्ड के आधार पर कहना चाहता हूं बड़ी मांदारी से कहना चाहता हूं बड़ी जिम्मे मैं जारी से कहना चाहता हूं आपके सपने आपके सपने मेरे देशवासियों आपके सपने वो मेरा संकल्प है आपके सपनों को पूरा करने के लिए जो मेरा संकल्प है वो मेरी साधना भी है, मेरी तपस्या भी है साथियों भारत का डिजिटल इन्फरसेक्टर दुनिया में स्रिष्टता की तरफ बढ़ रहा है भारत आज दुनिया में 5G नेटवर्क के मामले में अगरणी देश में पहुँच चुका है आज भारत में गाउं गाउं तक अप्टिकल फाइबर पहुँच रहा है आज देश के सोचल इन्फरसेक्टर पर भी अभुद्पुर्व गती से काम हो रहा है हर गरीब को मुप्त राशन वाली योजना अगले 5 साल के लिए बढ़ा दी गई है भाजपास सरकार में 4 करोड गरीब परिवारों के पक्के गर बन चुके है हम हर गरीब परिवार को पक्की छत देने के संकल पक्की के और तेजी से बढ़ रहे हैं घर घर नल से जल यह भ्यान तेज गती से चल रहा है आज देश में रिकॉर्ड गती से नए अस्पताल बन रहे हैं मेडिकल कॉलेज बन रहे हैं कॉलेज और यूनिवर्सिटी के संख्या बढ़ रही है साथ यूँ आज भारत आगे बढ़ रहा है भारत का नागरिक आगे बढ़ रहा है भारत के लोग इस मोमेंटम को बनाय रखना चाहते हैं अब इससे पीछे नहीं हटना है और पीछे हटना यह मोदी के तो कभी स्विकार नहीं हो सकता है भारत के लोग stability चाहते हैं स्थाहित्व चाहते हैं भारत के लोग विक्सित भारत की आत्रा को गती देना चाहते हैं मैं देश के प्रत्यक युवा को आवान करता हूँ वो विक्सित भारत का ambassador बने वो विक्सित भारत के संकल्पों का नेत्रुत्व करे मैं भाजबा कायर करता हूं से भी कहूंगा प्रतेक भाजबा कायर करता हूं नमो एप पर जाएं और कम से कम दस लोगों को विक्सित भारत का एंबेसेडर बनाएं हमें आज एक ऐसी पीडी तेयार करनी है जिसका सपना हो विक्सित भारत जिसका संकल्प हो विक्सित भारत जिसकी साधना हो विक्सित भारत जिसका समर्पन हो विक्सित भारत साथियों विक्सित भारत निर्मान के लिए ये बहुत जरूरी है कि कोई भी नागरिक कोई भी नागरीग पीछे नहीं छूटे इन चुनावों मैंने लगातार कहा है कि हर लाभारती तक पहुँचकर भाजबाज सरकार उसे सरकारी योजनाओं का लाब देगी इसके लिए केंद्र सरकार ने चौदा नमंबर यानि जन जातिय गवरव दिवास यानि भगवान बिर्शा मुंडा की जैनती से विक्सिद भारत संकल पर यात्रा शुरू की है योजनाओं से वंचित लोगों को जोडने के लिए सरकार खुद लोगों के दरवाजे पर दस्तक दे रही है जिन जेत्रों में यात्रा पहुंच रही है वहां लोग खुश्या मना रहे हैं कि मोदी की गारेंटी वाली गाड़ी हमारे गाउं आ रही है मैं आज विजे के इस समारों से हर विजे भी कारकरताओं को सला दूँँगा आगरे करूँगा अब आज से आपको मोदी की गारेंटी वाली इस गाड़ी के आगे आगे चलना है मोदी की गारेंटी वाली गाड़ी देश की सफल्ता की गारेंटी बनेगी और ये भी मोदी की गारेंटी है और आपको एक बात और याद रखनी है जहां जहां दूसरों से उम्मिद खत्ब होती है वहां से मोदी की गारेंटी शुरू होती है मेरे परिवार जनों विधान सबा चुनाव के नतीजों ने पोजिटिव एनर्जी का एक ऐसा प्रवाः शुरू किया है जिसे आज पुरा देश महसूस कर रहा है इस सक्ति ने विक्सीज भारत के लिए तयार हुई नीव को और मजबूत कर दिया है हमें ये उर्जा बनाए रखनी हमें ये शक्ति बढ़ाते रहना है हमें 140 करोर भारतियों के विश्वास को जगाए रखना है हमें जन जन को अपने साथ जोड़ना है हमें हर मन को समझना है हमें सब को साथ लेकर चलना है हमें हर एक को अमरित कान की विकास यात्रा का साथ ही बनाना है जो हमसे दूर है हमें उनके पात पहुंचना है जिने संदे है हमें उनमें भरोसा जगाना है भाजपा के कार करताओं पर जिम्मेदारी और बढ़ गई है क्योंकि नकारात्मक शक्तियां अब तेजी से एक जुड होने का प्रयास करेगी देश को बांटने वाली ताकतें अभेडी चोटी का जोर लगाएगी समाज में खाई पैदा करने वाले अम नए मोके तरासेंगे हमें उन से मुकाबला भी करना है उनके फेक नेरेटिव को जवाब भी देना है लेकिन उससे बढ़कर हमें जनता के यकीन को बनाए रखना है साथियों उत्सा और उमन के इस वातावर के बीच मेरी आदत छुड़ती नहीं है तो मैं फिर तो यह तो करता ही रहता हूँ क्यों में कि मुलत तह संगडन से निकला हूँ तो स्वभाव मेरा जाता नहीं मैं आज पुरा दिन टीवी पे क्या चल रहा था जादा समय नहीं दे पाया देखने पाया क्योंकि मैं हमारे जो भारत का पूर्वी समुद्री तठ है वहाँ साइकलोन की संभावना नजर आ रही है जरा तीजी की संभावना नजर आ रही है और इसलिए विजे के महोचों में भी मैं तो यही कार्यकरताओं से कहूंगा हमें साइकलोन मिचों से भी सतर्ट रहना है बंगाल की खाड़ी से सटे तकी इलाकों में इसका प्रभाव पड़ सकता है केंद्र सरकार लगातार इस पर राज्य सरकारों से संपर्ग में हैं उनकी हर संभव मदद भी कर रही है मैं तमिलनाडू, पूरीचेरी, उरीचा और खास तोर से आंदर प्रदेश के भाजपा कारकरताओं से भी कहूंगा कि राज्य सरकार बलेई किसी भी दलकी हो आप पूरी शक्ती से राहत और बचाव काम में जुड़ जाना प्रशासन को पूरा साथ देना और यही एक समर्पीद भाजपा कारकरता के संवस्कार होते हैं हमारे लिए दल से बड़ा देश है हमारे दिल से भी बड़ा हमारा देश वासी है साथियों सब के प्रयास से ही हमने अपने संकल्पों की सिद्धी कर सकते हैं मुझे देश की अमरुत पीड़ी पर बरोसा है हमारा लक्ष एक है साधना एक है, सपना एक है भार्त विक्सत होकर रहेगा इसी भी स्वास के साथ मैं फिर एक बार सभी मतदाताओं का बिनंदन करता हूँ जो भी विजय हुए है उनको शुप कामना ही देता हूँ और हम सब मिल करके देश के सामान ने मानवी यासा पैक्षाओं को पूरा कर पाएं मैं आप सब कायर करता हूँ को आपके माध्यम से माधान में जो लोग महनत कर रहे थे उन सब को रजय से बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद